सभी के साथ एक प्रॉब्लम रहता है कि यदि आप nursery se gulab का प्लांट खरीद के ला रहे हैं तो उसको आप कैसे repot करेंगे दूसरे पॉट में, आपके पॉट का साइज क्या होना चाहिए, क्या-क्या आप उसमें vermicompost या फिर fertilizer क्या ऐड करेंगे, कैसे आप अपने पॉट को फिलअप करेंगे ताकि आपके जो रोज़ के प्लांट हो यदि आप उसमें लगाएं तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा flowering हो। आज के इस वीडियो में मैं कंप्लीट इसी के बारे में बात करने वाला हूं। आज मैंने nursery से दो गुलाब के प्लांट को खरीदा है, जिसमें से देख सकते हैं एक अभी गुलाब आया हुआ है, बाकी दो अभी बर्ड्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कुछ दिनों में ये खिल जाएगा। इसको किसी, किसी इसी तरीके से जो है nursery वाले लगा करके रखे थे। Nursery वाले जो ग्रो करते हैं गुलाब का कटिंग से ही बेसिकली ग्रो करते हैं। तो यदि आपके घर पे पहले से गुलाब हो तो आप भी कटिंग करके बिल्कुल आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हालांकि इस कलर का गुलाब हमारे गार्डन पे नहीं था, जिसकी वजह से मैंने इस कलर का गुलाब खरीदा है और इनकी कीमत मुझे बाज़ार में पड़ी है सौ रुपये। और एक मैंने और भी गुलाब का प्लांट लगाया हुआ हूँ, हालांकि ये जो लाते समय थोड़ी सी टूट गया है, बाइक से मैं ला रहा था, तो इसका कलर भी देख रह सकते हैं काफ़ी यूनिक है। और ये दो गुलाब को आज मैंने परचेज करके लाया है और इस तरीके का परचेसिंग बॉक्स में मुझे nursery वाला दिया है। आज हम इसका फाइनल repot करेंगे। तो repot करने के लिए मैं कुछ इस तरीके का पॉट में आज इसको repot करूंगा। पॉट का साइज़ है आठ इंच और आठ इंच के पॉट में मैं इसको ग्रो करने वाला हूं। तो इसके ग्रो के लिए कौन-कौन सा मैं मटेरियल यूज करता हूं अपने गार्डन में, वो मैं आपको कंप्लीट यहां पे दिखाता हूं। तो सबसे पहले मैंने आपको दिखाया है इस वाले कंटेनर पे जो मैंने रखा है वो है नीम खली, इसमें है vermicompost जो कि सैंड मिक्स है और कुछ इस तरीके का जो है गार्डन नॉर्मल गार्डन सॉइल है। इसके साथ साथ हम यूज करेंगे बॉन मिल को, जो कि एक बहुत ही अच्छा fertilizer है, जिससे कि हमारे फ्लावर जो होता है वो बहुत जल्दी ब्लूम करते हैं। तो इन चार पांच चीज़ों की मदद से जो है आज हम अपने प्लांट को जो nursery से खरीद के लाए हैं गुलाब के प्लांट को, उसको repot करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो यूज कर रहा हूँ उसको एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ garden soil, normal garden soil, ये जो है vermicompost, vermicompost जो है सैंड मिक्स है, और यहाँ पे जो है ये नीम खली है और साथ ही साथ इस तरीके का बॉन मिल मैं यूज करता हूँ। तो सभी को सबसे पहले हम मिला देते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं किस तरीके से repot करते हैं। सबसे पहले आपको ये काम करना है कि इसके अंदर जो grow bag, इस छोटे से grow bag है, इसका ऊपरी वाली जो परत है इसको सिंपली काट करके आपको इसका नि-, इससे निकाल देना है। इसको जो मैंने सिंपली इससे निकाल दिया है, इसी तरीके से इसको भी आपको निकाल देना है। तो इसको निकालने के बाद सिंपली इस तरीके से जो है आपको पॉट में आपका जो सॉइल है उसको फिल कर देना है। इसमें कुछ देख सकते हैं, कुछ इस तरीका का भी सॉइल है। इसमें मैंने vermicompost साथ ही साथ जो है मेरा नीम खली मैंने मिला दिया है। तो ये जो सॉइल है ये आप ऑटोमेटिक दो से चार दिन के बाद डिकम्पोज हो जाएंगे, वो बिल्कुल जो है बालू की तरह हो जाएंगे, सैंड की तरह हो जाएंगे। तो सिंपली इसको इस पर रख देना है और जो है इस पे जो है फिर से सॉइल को फिल कर देना है। तो हम आपको फिल करके दिखाते हैं, उसके बाद बात करते हैं वाटरिंग कैसे करना है। देख सकते हैं इसका जो सॉइल है मैंने फिलअप कर दिया है। सॉइल फिलअप करने के बाद आप सिंपली इसमें बात आता है कि वाटरिंग किस तरीके से करें। तो यदि आप nursery से ला करके इसी तरीके से लगाते हैं तो आपको थोड़ा थोड़ा करके फर्स्ट टाइम यदि आप वाटरिंग कर रहे हैं तो आप एक से डेढ़ लीटर वाटरिंग करेंगे ताकि इसके सॉइल जो है पानी को अच्छी तरीके की खींच सके। और वाटरिंग जो करेंगे इस तरीके से धीरे धीरे करेंगे कि जैसे मिट्टी जो है उस वाटर को धीरे धीरे सोखते चले जाए। तो इसी तरीके से आप हल्के फुल्के इसमें वाटरिंग करते जाएंगे थोड़ी देर तक, जब तक ये पूरी अच्छी तरीके से सोख नहीं लेता हो तब तक। अब बात आता है कि रिपोर्ट करने के बाद अभी इसको डायरेक्ट आप सनलाइट में नहीं रखेंगे, आप इसे चार से पाँच दिन तक ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पे बस इसको सिर्फ सुबह और शाम की धूप मिलता हो। पाँच से छः दिन के बाद जब इसमें अच्छे से ये सेटल हो जाएंगे स्पॉट के अंदर, तो फिर आप उसे अभी विंटर के सीजन में डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। तो इस तरीके से nursery से लाए हुए प्लांट को आप बिल्कुल अपने घर पे रिपोर्ट कर सकते हैं। I hope अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का वीडियो पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.